नमश्कार, मैं हूँ बिंदुशंगारी और मेरे इस YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है हाल फिल हाल जो हो रहा है उसके बारे में सबका ध्यान है आए उसी के बारे में बात करते हैं कि आखिर इस परिशानी से हमें कब तक राहत मिलेगी सिंपल वे में ग्रहों की स्थिती को समझते हुए बात करें तो शनी और मंगल ग्रह मकर राशी में हैं प्रस्पती और केतु ग्रह धनु राशी में, राहु ग्रह मिथुन राशी में और सूरे ग्रह मीन राशी में इन ग्रहों की स्थिती और यूती ही इस परिशानी का कारण है और जैसे ही इन की स्थिती बदलेगी यानि राशी प्रिवर्तन होगा वैसे ही राहत मिलने का कारे शुरू हो जाएगा ब्रस्पति घ्रह 29 मार्च की शाम शनी की मका राशी में प्रवेश करेंगे और शनी मंगल के साथ यूती करके उनके प्रकोप को कम करने में हमारी मदद करेंगे तो पहली बड़ी राहत मिलेगी 30 मार्च 2020 को दूसरा बड़ा घ्रह जो राशी प्रवर्तन करेगा वो है सूरे जो की मीन राशी से अपनी उच्च की राशी में भ्रमन करेंगे 13 एपरल 2020 की रात को यानि 14 एपरल से 14 मई स्थिती में और सुधार आने के योग बनेंगे ये समय विश्व के लिए कोई खुशकबरी ला सकता है यानि इस महामारी से लड़ने का कोई इलाज भी मिल सकता है तीसरी बड़ी राहत 4 मई 2020 की शाम को जब मंगल ग्रह शनी की राशी और शनी की यूती छोड़कर कुम्ब राशी में प्रवेश करेंगे इससे negativity में कमी आएगी और शुब फलो में वृदी होगी 15 मई से जीवन शैली में सुधार आना प्रारम हो जाएगा तो friends इस मुश्किल की घड़ी में आईए उस इश्वर से connect करते हुए खुद को अपने परिवार को अपने देश को पूरे संसार को positive vibes भेजते हैं हम सब स्वस्थ हैं, निरोगी हैं, खुशाल हैं, किसी तरह का भै हमें परिशान नहीं कर सकता और इसी प्रात्ना के साथ मैं आप सब का धन्यवाद करती हूँ Thank you